आज के इस वीडियो में मैं आप लोगे साथ शेर करने वाली हूँ टिपिकल बोडो ब्रेकफास्स जो हम लोग करते हैं आज में इसको बनाने वाली हूँ बोडा साउल और भाट यानि की माइब्रा उखाम जो हम बोडो में बोलते हैं सबसे पहले इस थोड़ा रिफाइन डॉइल लेके सोख किये हुए चावल को मैंने फ्राइ किया है थोड़े टाइम के लिए इस राइस वर सोख और ओवरनाइट पूरे रात मैंने इसको पानी में भी गोरके रखा था इसको ऐसे मिस में बोडा साउल और जौरपन कहते हैं और बोडो में हम लोग कहते हैं माइब्रा उंखाम इसको आप दूद के साथ या फिर चाय के साथ भी खा सकते हैं फूरे टाइम फ्राइ करने के बाद मैंने इसमें एड़ किया है फूर स्पून्स और शुगर अगर आप प्रिफर करते हो तो ज्यादा भी दे सकते हो पिर नहीं चाहते तो कम भी दे सकते हैं मुझे ज्यादा पसंद है इसलिए मैंने टू स्पून्स एक्स्ट्राबी डाल दिया और इसको अच्छे से मिक्स करके और थोड़े टाइम के लिए फ्राइ करना है तो अभी मैं इसमें एड़ करने वाली हूँ थोड़ा सा पानी और इसको अच्छे से कूप होने के लिए रख दूंगी और इसको ढग दूंगी और कुछ समय धखने के बाद इस रेड़ी तो इसमें मैं एड़ करने वाली हूँ थोड़ा सा दूप और मैं खाने वाली हूँ और इस। इस इस अफ दो फिनल लो पफ दो बेख वाली हूँ झाल प्रख दूंगी और दूंगी और इस विए खाने वाली के वाली हूँ दू आँ जिस अबस्सक्राइब का इस वाली हूँ